मैं एक ऐसा शब्द जिसके कई सारे अर्थ वास्तविक अर्थ है एहन। यदि आप बात करोगे सृष्टी के निर्मान की तो ये मैं ब्रह्मदेव बनकर सृष्टी का निर्मान करेगा। यदि आप बात करोगे प्रले की तो ये मैं महादेव बनकर विनाश करेगा। ये मैं सदभाव है। किन्तु केवल तब तक जब तक आप इसे सब के साथ बाटो। किन्तु हम मनुश्य कई बार इसका अर्थ समझ नहीं पाते। इस एहम को सिमित कर देते हैं केवल एक रखनी तक केवल स्वयम। और तब जाकता है एहम का। इसमें आकार होता है केवल मैं का, हम का नहीं। और अकेला व्यक्ति न उत्पत्ति कर सकता है न कर सकता है स्रेज। अब देखिए न। वर्षा की एक बून उसका भी अस्तित्व होता। किन्तु वो धरा पर गिरते ही समाप्त हो जाती। किन्तु जब बून्दे मिलकर गिरती है तब होती है वर्षा और तब बनती है धारा। कर देखिए यू यू यो जदो एक और शोंगो जो जो ढदो कि कर सकता है जदा है कि एक कर सकता है दो किन्तु जड़े